नमस्ते मैं भूंबरjas और स्वागत हैं आपका इस कोर्स में जैसे आप जानते हैं आज कल सभी के पास स्मार्टपोन है आप स्मार्टफोन में तीन एप तो हमेशा रहते है इक तो हो गया फेजबुक एक हो गया यूटुब और रेके वाट्सअप तो WhatsApp जो आप normal जो WhatsApp होता है उसको जो इस्तमाल करते हैं उसके कुछ फाइदे हैं आप उसके साथ communicate करते हैं अपने family friends के साथ communicate करते हैं message का आदान प्रदान करते हैं पर यहाँ पे आप अपने business के लिए भी WhatsApp business को इस्तमाल कर सकते हैं तो अगर आप Facebook, YouTube को इस्तमाल करते हैं अपने business का प्रचार करने के लिए, marketing करने के लिए तो आप WhatsApp business को ज़रूर इस्तमाल करें क्योंकि यह बहुती बरिया एक app WhatsApp ने release किया है WhatsApp business एक बहुती बरिया tool है जो आपको मदद करेगा आपके customer तक पहुँचने के लिए और उनको आप बहुती आसानी से बहुती जल्दी कोई भी अगर जानकारी देना चाते हैं वो अगर किसी जानकारी के बारे में आए हैं आपके पास तो वो जानकारी आप उनको बहुती आसानी से दे पाएंगे क्योंकि आप एक बार में 50 लोग के साथ बात नहीं कर सकते हो, 10 लोग के साथ बात नहीं कर सकते हो, पर अगर आप WhatsApp बिजनस को इस्तमाल करते हैं, तो आप बहुत की असानी से 10 लोग के साथ, 20 लोग के साथ एक बार में एक साथ आप बात कर सकते हैं, उनको information जानकरी पहुंच के लिए और जादा से ज़दा कस्टमर को सर्विस या आपका जो प्रॉडक्ट है उसको मुहिया करवाने के लिए तो इस कोर्स में हम सीखेंगे कैसे आप बहुत ही असानी से WhatsApp बिजनस को इस्तमाल कर सकते हैं हम शुरू करेंगे कैसे आप इसको इंस्टाल करेंगे अपने मुबाइल में और कैसे आप इसको मास्टर कर सकते हैं कैसे आप इसमें एक्सपर्ट बन सकते हैं ताकि आप अपने बिजनस को आटोमेट कर सकते हैं और जादा से ज़दा कस्टम के बारे में आपके सर्विस के बारे में और इससे आपको फाइदा यह होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके बिजनस के बारे में जानेंगे और जितनी ज़्यादा लोग आपके बिजनस के बारे में जानेंगे उतना ही आपका revenue बढ़ेगा उतना आपका